जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं पुनः आज आप सभी व्यूअर्स का हमारे इस चैनल Guru Rajneesh Rishi ji के मासिक राशिफल के प्रोग्राम में हार्दिक स्वागत करता हूं, जहां हम चर्चा करने जा रहे हैं मार्च 2021 के राशिफल की। इस महीने आसमान में जो ग्रहों की स्थिति है उसका क्या प्रभाव पड़ेगा आपके जीवन पर, चाहे वो आपकी इनकम की बात हो। यदि आप नई नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो क्या आपको उसमें सफलता हासिल होगी? अगर आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स इस महीने आ रहे हैं, आप लोग स्टूडेंट्स हैं, तो क्या आप उन एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे? मार्च 2021 में भाग्य आपका कितना साथ देने वाला है? आपका स्वास्थ्य इस महीने कैसा रहने वाला है? कहीं कोई विशेष परेशानी तो आपके द्वार पर दस्तक नहीं दे रही है? अगर आप पति पत्नी हैं, शादीशुदा जीवन में हैं, तो आप दोनों के रिश्तों में इस महीने कितनी मिठास रहने वाली है? यदि आपकी शादी नहीं हुई है और आप प्रेमी प्रेमिका हैं तो आप दोनों के बीच के संबंध किस प्रकार रहने वाले हैं? अगर आप इस महीने कोई नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप नया घर लेना चाहते हैं, नई गाड़ी लेना चाहते हैं, तो उसके लिए शुभ समय क्या है? इन सभी प्रश्नों का जवाब आपको मिलेगा इस मासिक राशिफल के प्रोग्राम में। और अंत में हम आपको बताएंगे वो असरदार उपाय, वो सरल और आसान उपाय जिसे करके मार्च 2021 में यदि आप कोई भी शुभ काम करने जा रहे हैं तो उसमें आपको अवश्य ही सफलता हासिल होगी। तो आशा करता हूं आप हमारे इस मासिक राशिफल के प्रोग्राम को अंत तक देखेंगे।
ज्ञान गंगा, ज्ञान गंगा।
चलिए भक्तगणों, आज की चर्चा को आरंभ करते हैं और मार्च 2021 के ग्रह गोचर का अध्ययन करते हैं। इसके लिए हम लोग काल पुरुष की कुंडली को देखते हैं। काल पुरुष की कुंडली में जो प्रथम भाव है वो मेष राशि का भाव है, जो कि मार्च 2021 में किसी भी मुख्य ग्रह से वंचित रहने वाला है। इसके पश्चात जो दूसरा भाव है वो वृषभ राशि का भाव है, उसमें आपको दो ग्रह विराजमान दिखाई देने वाले हैं इस पूरे महीने में। एक तो है मंगल देवता और दूसरे हैं राहु देवता। जब ये दोनों ग्रह एक साथ कुंडली में बैठते हैं तो ये अंगारक योग का निर्माण करते हैं और अंगारक योग एक विशेष योग है।
जो कि आपकी किसी व्यक्ति से लड़ाई करवाने की जो संभावना है, वाद विवाद होने की संभावना है, उसको बढ़ाता है। तो ये आपकी कुंडली में जो अंगारक योग है, ये जहां पर भी बनेगा वहां पर वो जिस भी व्यक्ति को रिप्रेजेंट करेगा उसके साथ आपकी किसी न किसी प्रकार का वाद विवाद होना लाजमी है, तय है। और इसका हम लोग विस्तार से अध्ययन करेंगे अपने अगले भाग में। आगे हम देखते हैं तो जो तृतीय भाव है, मिथुन राशि का भाव है, वो भी मुख्य ग्रहों से वंचित है। इसी प्रकार जो चौथा, पांचवा, छठा और सातवां भाव है, ये सभी मार्च 2021 में मुख्य ग्रहों से वंचित रहने वाले हैं। इसके पश्चात जो कुंडली का अष्टम भाव है वो वृश्चिक राशि का भाव होता है। इसके मालिक मंगल देवता होते हैं, जो कि सामने से ही अपने घर को देख रहे हैं। वो द्वितीय भाव में विराजमान है और अपनी पूर्ण दृष्टि से आठवें भाव को भी इस समय पर देख रहे हैं, जिसका शुभ फल आपको देखने को अवश्य अपने जीवन में मिलने वाला है। दूसरा, यहाँ पर केतु देवता भी विराजमान है और केतु देवता क्योंकि उनकी मंगल देवता से कोई विशेष शत्रुता नहीं है, एक प्रकार के मित्र ही हैं, तो उसका भी आपको शुभ फल देखने को मिलेगा। आगे अगर हम लोग नवम भाव की अध्ययन करते हैं तो वो भी मुख्य ग्रहों से इस पूरे महीने वंचित रहने वाला है। अब जो दशम भाव है, हम लोग उसका अध्ययन करते हैं। यह मकर राशि का भाव होता है और इसके स्वामी जो शनिदेव हैं वो इस पूरे महीने इसी भाव में मजबूती से विराजमान रहने वाले हैं और आपको अवश्य ही शुभ फल प्रदान करने वाले हैं। इनके साथ साथ यहाँ पर बृहस्पति देवता भी विराजमान है, परंतु वो अपनी नीच राशि में विराजमान है। मकर राशि उनके लिए नीच राशि होती है, जिसके दुष्प्रभाव भी आपको अपने जीवन में दिखाई देंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर बुध देवता भी विराजमान है, जो कि 11 मार्च को राशि परिवर्तन करेंगे और आकर बैठ जाएंगे कुंभ राशि में। अब इससे एक फायदा तो यह होगा कि पहले वो जो अपने शत्रु के साथ विराजमान थे, अब उनका घर वो छोड़ देंगे। मतलब जहां पर बृहस्पति देवता जो उनके शत्रु थे, उनका घर को वो छोड़कर अब वो 11वें भाव में, यानी कि कुंभ राशि के भाव में 11 मार्च के पश्चात विराजमान हो जाएंगे। तो पहले की खराब स्थिति से बुध देवता एक काफी अच्छी स्थिति में आ जाएंगे, जो कि आपके लिए शुभ फलदायी है। आगे अगर हम लोग देखते हैं तो जो 11वां भाव है, इसमें महीने की शुरुआत में सूर्य देवता विराजमान है, जो कि 14 मार्च तक इसी प्रकार से इसी भाव में विराजमान रहने वाले हैं। और 14 मार्च तक ये अपने ही घर, यानी कि जो इनकी सिंह राशि है, उसको ये पूर्ण दृष्टि से देखते हैं, जिसके शुभ फल आपको देते हैं। और उसके पश्चात सूर्य अपनी राशि का परिवर्तन करेंगे और वो मीन राशि में 14 मार्च के पश्चात विराजमान होने लगेंगे।
इसके साथ साथ जो शुक्र देवता हैं वो भी इस पूरे महीने की अगर मैं बात करूं तो स्टार्टिंग में 17 मार्च तक तो वो इसी प्रकार से कुंभ राशि में विराजमान रहने वाले हैं और 17 मार्च को वो आपको एक बहुत ही शुभ खबर दे रहे हैं और वो शुभ खबर ये है कि शुक्र देवता अपनी उच्च राशि यानी कि मीन राशि में विराजमान हो जाएंगे और दैत्यों के गुरु शुक्र देवता का इस प्रकार उच्च राशि में विराजमान होकर निवास करना आपके लिए बहुत ही अच्छे फलों को प्रदान करने वाला होगा। इसका शुभ फल आप सभी लोगों को निश्चित तौर पर देखने को मिलेगा, जिसकी हम लोग विस्तार से भी आगे चर्चा करने वाले हैं। तो भक्तगणों, ये मार्च 2021 के ग्रह गोचर की हमने चर्चा की। अब आगे हम लोग आपका राशिफल का अध्ययन करने वाले हैं। चलिए भक्तगणों, अब चर्चा करते हैं कि कन्या राशि की जो इनकम की स्थिति है वो मार्च 2021 में किस प्रकार बनी हुई है। तो जब कभी हम लोग इनकम की बात करेंगे तो हमेशा चर्चा होगी आपकी कुंडली के एक तो ग्यारहवें भाव की, जिसके मालिक है चंद्रमा, क्योंकि एक कर्क राशि का भाव है, और दूसरा आपकी कुंडली के द्वितीय भाव की, जिसके मालिक है शुक्र, क्योंकि ये तुला राशि का भाव है। अब अगर हम लोग आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव को देखें तो वो मुख्य ग्रहों से इस महीने वंचित रहने वाला है, परंतु दो ग्रह पूरे महीने इस भाव पर अपनी पूर्ण दृष्टि से इस पर असर डालने वाले हैं, जो कि पंचम भाव में विराजमान हैं। एक तो है बृहस्पति देवता और दूसरे हैं शनि देवता। अब बृहस्पति देवता तो नीच अवस्था में है क्योंकि वो इस समय पर मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, परंतु जो उनके दुष्प्रभाव हैं वो इस महीने क्षीण होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो आसमान में डिग्री है वो बढ़ती जा रही है। वो अब अपनी वृद्धावस्था में आ गए हैं, क्योंकि राशि परिवर्तन का समय भी अब उनके लिए नजदीक आ रहा है। अप्रैल के शुरुआत में ही उनका राशि परिवर्तन हो जाएगा और मार्च भर उनका जो प्रभाव है, वैसे तो वो आपके लिए दुष्प्रभाव ही है, परंतु वो कम होता चला जाएगा। तो ये एक आपके लिए अच्छी खबर है। साथ ही साथ उनके जो शत्रु जो उनको काफी ज्यादा कष्ट पहुंचा रहे थे, यानी कि बुध देवता, वो भी 11 मार्च को अपना राशि परिवर्तन कर लेंगे। और फिर जो शनि देव हैं, जो पूर्ण दृष्टि से वहां पर देख रहे हैं, वो पहले से अपने घर में विराजमान है, तो उनका भी थोड़ा-थोड़ा आशीर्वाद आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। अब यहाँ पर दूसरी जगह हम चर्चा करेंगे आपकी कुंडली के द्वितीय भाव की भी, जिसके मालिक हैं शुक्र देवता। अगर शुक्र की स्थिति को हम लोग इस समय पर देखें तो वो आपके छठे भाव में विराजमान है। दर्शा रहा है कि आपकी पैतृक संपत्ति, आपका कमाया हुआ धन आपके लिए अपयश लेकर आ रहा है कहीं ना कहीं से। ऐसा हो सकता है कि ये धन आपने गलत स्रोतों से हासिल किया हो, जिसकी वजह से अब जो बदनामी है वो भी समय के साथ आपके ऊपर आ रही है।
या फिर आप कुछ ऐसे गलत डिसीजंस ले रहे हैं जिसकी वजह से बदनामी आपकी ओर बढ़ती जा रही है। आप ऐसी गलत जगहों पर इन्वेस्ट कर रहे हैं या आप ऐसी गलत जगहों पर अपने पैसे को खर्च कर रहे हैं जिससे बदनामी आपके गले पड़ने वाली है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा सतर्क रहना है 1 से 17 मार्च के बीच में, क्योंकि 17 मार्च के पश्चात तो शुक्र की जो स्थिति है वो आपके लिए बहुत अच्छी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगी, क्योंकि उस केस में शुक्र आपके लिए आपके सप्तम भाव में आकर विराजमान होंगे, वो भी उच्च की अवस्था में। तो उच्च की अवस्था में बैठकर शुक्र आपको बहुत शुभ फल इस समय पर देंगे, जिसकी हम आगे भी चर्चा करेंगे। इसमें जो एक विशेष फल है वो ये है कि अब आपके जो जीवन साथी हैं वो कहीं ना कहीं आपकी ये अचल संपत्ति बढ़ाने में, आपका बैंक बैलेंस बढ़ाने में, आपकी जो कमाया हुआ धन है, जो मतलब जो बरकत वाली जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, आय की नहीं बल्कि जो बरकत करके जो हम बचाते हैं, जो सेव करते हैं, उसको बढ़ाने में आपको अपने जीवन साथी का भरपूर साथ मिलने वाला है। साथ ही साथ आपके जो बिजनेस पार्टनर हैं वो भी आपके लिए बहुत सपोर्टिव हो जाने वाले हैं। तो दोनों ही दृष्टि से ये आपकी संपत्ति को बढ़ाने वाले संकेत हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ रहने वाले हैं। परंतु ये अवस्था 17 मार्च के पश्चात ही बनेगी, तब तक आपको सतर्कता बरतना आवश्यक है। यहीं पर भक्तगणों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप में से कोई भी व्यक्ति परेशान है, विचलित है, पैसों की तंगी से मारा हुआ है, पैसों की कमी से जूझ रहा है, मेहनत तो आप लोग बहुत करते हैं परंतु उसके मुताबिक आप धन नहीं कमा पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपकी कुंडली में 11वें भाव के जो स्वामी हैं उनकी वजह से ये परेशानी आ सकती है। और विशेष तौर पर कन्या राशि के अगर मैं जातकों की बात करूं तो उनके लिए परेशानी तभी आ सकती है जब उनकी जो चंद्रमा है उनकी स्थिति अच्छी ना हो। यदि उनकी स्थिति खराब है, यानी कि चंद्रमा आसमान में जब आपका जन्म हुआ था उस समय पर अच्छी अवस्था में नहीं थे, पीड़ित थे, तो वो उसका सीधा-सीधा प्रभाव आपकी आमदनी और आय के स्रोतों पर होता है। तो उन स्रोतों को मजबूत करने के लिए, चंद्रमा को बल प्रदान करने के लिए, ताकि आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहे, कर्ज के बोझ तले जो आप लोग दबे जा रहे हैं उससे आप बच सकें, एक आपका बैंक अकाउंट और उसमें बैंक बैलेंस बने, इन सभी चीज़ों को हासिल करने के लिए आवश्यक है कि आप अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित मूर्ति की अंगूठी, यानी कि जिसे हम पर्ल बोलते हैं इंग्लिश में, एक सुच्चा मोती, उसकी अंगूठी जो मंत्र सिद्ध हो, प्राण प्रतिष्ठित हो, जागृत हो, उसको अपने हाथ में यदि आप धारण करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके घर में लक्ष्मी माँ की जो कृपा है वो सदैव बनी रहेगी।
आपकी जो संपत्ति है उसमें कभी कमी नहीं आएगी, आपके बैंक बैलेंस में कभी कमी नहीं आएगी। कर्ज के बोझ के तले आप कभी नहीं दबेंगे। अगर आपके ऊपर कर्ज है तो वो भी आप जल्दी उतार पाने में सक्षम अपने आप को महसूस करेंगे। इन सभी चीज़ों के लिए आवश्यक है कि आप मोती की अंगूठी धारण करें। और यदि आपको ये अंगूठी अपने आसपास कहीं भी प्राप्त नहीं हो पा रही है तो हमारे सिद्ध शनि मंदिर से आप इस अंगूठी को प्राप्त कर सकते हैं, जिसे हमारे Guru Rajneesh Rishi ji, गुरु माँ रुक्मणी जी स्वयं इसको मंत्र सिद्ध करते हैं, प्राण प्रतिष्ठित करते हैं, आपके नाम से जागृत करते हैं और उसके पश्चात आप घर बैठे दुनिया के किसी भी कोने में इस अंगूठी को प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, आप बस इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको एक लिंक दिखाई देगा, Shanidev dot U S slash राशि रतन। आप जैसे ही ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स का जो ट्रायंगल है उस पर क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको ये लिंक दिखाई दे जाएगा और इस पर क्लिक करके आप सीधे शनि मंदिर के हमारे जो जेम स्टोर है उसमें पहुंच जाएंगे। वहां पर आप इस अंगूठी के लिए अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और उसके बाद हम आपको घर बैठे ही इस अंगूठी को आप तक पहुंचा देंगे। अब आप में से कई सारे व्यक्ति ये भी सोचते हैं कि क्या इस अंगूठी को पहनकर हमें फायदा होगा? तो भक्तगणों, मैं आपको हमारे सिद्ध शनि मंदिर के कुछ भक्तों से मिलाना चाहता हूं जिनका जो जीवन है इन अंगूठियों को पहनकर बदल गया है। उसमें इतना बड़ा बदलाव आया है कि पहले जब वो इतने आ, हमारे भक्तगण जो इतना परेशान थे, जगह जगह पर हालात के मारे भटक रहे थे, वो आज अपने जीवन में एक सफल मुकाम पर पहुंच गए हैं। ऐसे ही एक भक्तगण से मैं आज आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूं, उसके बाद हम आगे की चर्चा करेंगे।
Shanidev, thank you so much Guruji, जो आपने अपना बहुमूल्य समय निकाल कर मेरी और मेरे बच्चों के लिए राशिफल दी। मैं आपकी दी, दी हुई उपाय को ज़रूर करूँगी। And you are so kind and helpful Guruji. आपने इतना प्यार से मुझे समझाया, मुझसे बात किया। Thank you, thank you so much.
चलिए भक्तगणों, अब चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं। हम बात करते हैं कि कर्मों की दृष्टि से मार्च 2021 कन्या राशि के जातकों के लिए किस प्रकार बना हुआ है। यहाँ पर हम ये भी चर्चा करेंगे कि क्या जॉब सीकर्स को अपनी जॉब की तलाश में सक्सेस मिलेगी, क्या प्रमोशन के चांसेस मार्च 2021 में आपके लिए बन रहे हैं, और यदि आपका अपना बिजनेस है तो क्या उसमें आपको सफलता हासिल होगी, क्या वर्क प्लेस पर हालात आपके अनुकूल बने रहेंगे।
अब जब कभी हम इस अध्ययन को करेंगे, इस एनालिसिस को करेंगे, तो हमेशा आपकी कुंडली के हम लोग दशम भाव को देखेंगे। दशम के मालिक आपके लिए बुध देवता हैं जो आपके राशि के भी मालिक हैं। अब बुध देवता की अगर हम स्थिति को देखें तो वो मार्च 2021 में कोई आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं है। बुध देवता पहले तो 11 मार्च तक आपके शत्रु, आप, अ, अपने शत्रु यानी कि बृहस्पति देवता के घर में विराजमान है, जहां पर बृहस्पति देवता के दुष्प्रभाव की वजह से, क्योंकि वो खुद भी नीच अवस्था में है, बुध देवता भी इस समय पर पीड़ित है, जिसका सीधा-सीधा प्रभाव आपके वर्क प्लेस पर दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं ये जो प्रभाव है यह सीधे-सीधे आपकी इनकम पर भी आ रहा है। अब इसी प्रकार ये स्थिति जो है 11 मार्च तक ऐसे ही रहने वाली है, जिसके पश्चात बुध देवता आकर विराजमान होंगे आपके छठे भाव में। अब छठे भाव में आकर विराजमान होना भी कोई शुभ स्थिति नहीं है, क्योंकि आपके राशि के मालिक का छठे भाव में विराजमान हो जाना आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाता है। इससे आपके जो शत्रु हैं वो आप पर हावी होने लगते हैं और विशेष तौर पर ये जो शत्रु हैं मुझे ये आपके वर्क प्लेस पर दिखाई दे रहे हैं, यानी कि आपके जो कलीग्स हैं वो आपके पीठ पीछे आपके वर्क प्लेस पर आपकी जो रेपुटेशन है उसको हर्ट करने का प्रयास करेंगे। आप यदि उन्हें छोटी सी भी अपॉर्चुनिटी देंगे तो उस बात का वो बतंगड़ बनाकर आपकी जो मेहनत से कमाई हुई रेपो है, जो आपकी मेहनत से कमाया हुआ मान सम्मान है आपके वर्क प्लेस पर, उसको हर्ट करेंगे, उसको क्षीण करने का प्रयास करेंगे, जिससे कि आपका जो वर्क प्लेस पर अपना ही एक रुतबा था वो कम होने लगेगा। तो शत्रुओं से, विशेष तौर पर कलीग से जो आपसे जलते हैं, जो आपकी सक्सेस से जलते हैं, बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है इस पूरे महीने आपको, विशेष तौर पर 11 मार्च के पश्चात। एक और अवस्था जो यहाँ पर दिखाई देती है, क्योंकि ये बीमारियों का घर है और बुध देवता विशेष तौर पर स्किन से संबंधित बीमारियां देते हैं, तो ये स्किन से संबंधित बीमारियां होने की वजह से कहीं ना कहीं वर्क प्लेस पर आपका जो ध्यान है, जो आपका फोकस है अपने काम पर, वो टूट रहा है। चाहे आप नौकरी पेशा व्यक्ति हो, चाहे आप बिजनेस ओनर हो, आप अपने काम पर शायद अपने स्वास्थ्य की वजह से फोकस नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से आपका जो काम है, जो आपका वर्कलोड है, वो बढ़ता जा रहा है और आप इससे सफ़र कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इसकी वजह से आपका, आपकी जो मानसिक चिंताएं हैं वो भी बढ़ती हुई मुझे नज़र आ रही हैं। अगर मैं नए जॉब सीकर्स की बात करूं, जो लोग नई नौकरी की तलाश में हैं, उनके लिए भी ये जो समय है वो इतना ज़्यादा शुभ नहीं है। इस समय पर निराशा हाथ लगने की वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो कहीं ना कहीं टूट रहा है।
तो अब इससे आप कैसे बच सकते हैं, आप इस अवस्था से कैसे अपनी रक्षा कर सकते हैं? तो देखिए, बुध देवता को मजबूत करने का मैं आपको एक बड़ा सरल सा उपाय बताने जा रहा हूँ। बुधवार के दिन अगर आप गाय को अपने हाथ से हरा चारा खिलाएं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होगा। इससे बुध देवता आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न होंगे, आपको आशीर्वाद देंगे और आपके काम को लेकर जो भी अड़चने मार्च 2021 में आ रही हैं उनमें कमी आएगी। तो ये एक बहुत सरल सा उपाय है, बड़ा आसान सा उपाय है जो कन्या राशि के सभी जातकों को इस महीने निश्चित तौर पर करना चाहिए। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। बात करते हैं कि भाग्य की दृष्टि से मार्च 2021 कन्या राशि के जातकों के लिए किस प्रकार बना हुआ है, क्या सौगात लेकर आया है। तो जब कभी हम इस चर्चा को करेंगे तो आपकी कुंडली के हम लोग नवम भाव को देखेंगे, जिसमें नवम के जो स्वामी हैं वो हैं आपके लिए शुक्र देवता। अब शुक्र देवता की जो स्थिति है वो मार्च में शुरुआत में तो बहुत अच्छी नहीं है, परंतु धीरे धीरे जैसे जैसे मार्च प्रोग्रेस करेगा और जब शुक्र देवता के राशि परिवर्तन का समय आएगा, जिसकी हमने पहले भी आपकी आमदनी की जब हम चर्चा कर रहे थे उस समय भी मैंने आपको बताया था कि जो शुक्र देवता हैं वो 17 मार्च से उच्च की अवस्था में आकर आपके सप्तम भाव में विराजमान हो जाएंगे। उनके विराजमान हो जाने की वजह से इस भाव में आपके, आपके भाग्य को बल मिलेगा, आपके भाग्य को मजबूती मिलेगी, आपके भाग्य को दृढ़ता मिलेगी, जिससे जो भी अड़चने आपके काम को लेकर इस महीने आपके ऊपर आ रही थी उनमें थोड़ी सी जो राहत है वो आपका भाग्य आपको दिला सकता है। और साथ ही साथ जो मैंने आपको उपाय बताया था बुध देवता, बुध देवता के लिए गाय को सफेद हरा चारा खिलाने का, अगर इन दोनों चीज़ों का आपको फ़ायदा मिलता है तो आपकी जो वर्क प्लेस पर अड़चने हैं काफ़ी कम हो सकती हैं, इसमें भाग्य का सपोर्ट आपको मिल सकता है। एक विशेष बात जो है यहाँ पर ध्यान रखने वाली वो ये है भक्तगणों कि यहाँ पर इस समय पर आपके भाग्य के भाव में अंगारक योग का भी निर्माण हो रहा है। अंगारक योग जो है वो मंगल और राहु के एक साथ बैठने की वजह से होता है, जो कि काफ़ी खतरनाक योग भी माना गया है। तो इस समय पर क्योंकि आपका नवम भाव जो है वो धर्म कर्म के कार्यों में लगने का भी भाव होता है, जिससे हमें पता लगता है कि व्यक्ति कितना धार्मिक है, कितनी उसकी धर्म के प्रति रुचि है। तो ये जो रुचि है उसमें कहीं ना कहीं मंगल और राहु मिलकर साथ में बैठकर अड़चन डाल सकते हैं।
अब एक व्यक्ति जो धार्मिक होता है उसको काफ़ी ज़्यादा मन की संतुष्टि मिलती है, सेटिस्फैक्शन मिलता है, परंतु इस महीने धर्म कर्म के कार्यों में आप अपना मन लगाने की वजह से भी थोड़े से मेंटली डिस्टर्ब्ड अपने आप को महसूस कर सकते हैं। तो इसलिए मेरी सलाह होगी कि थोड़ा सा समय, पाँच मिनट का समय आप नित्य प्रतिदिन मेडिटेशन के लिए भी निकालें, ओम चैंटिंग करें, इससे भी आपको अपने मन को स्थिर करने में मदद मिलेगी। यहाँ पे एक और चर्चा मैं जो करने जा रहा हूँ वो ये है कि केतु देवता जो कि इस समय पर विराजमान है आपके तृतीय भाव में, जो कि आपके भाई और आपकी बहन इनके इनके सूचक हैं इस समय पर, उनकी भी सीधी सीधी जो दृष्टि है वो यहाँ पर आपके भाग्य के भाव में बढ़ रही है। अब केतु देवता जो हैं वो अचानक धन प्राप्ति के भी स्वामी होते हैं, उन्हीं की वजह से लोगों को अचानक लाभ होता है, लॉटरी लगती है, इस प्रकार का एकदम से जो जैसे हम कहते हैं ना कि एकदम से उसकी तो लॉटरी लग गई, ऐसी जो सारी स्थिति है वो केतु देवता की अच्छी अवस्था से ही हो पाता है। और इस समय पर वो अवस्था आपके लिए बनी हुई है और ये आपके तृतीय भाव में बनी हुई है, तो ये कहीं ना कहीं दर्शा रहा है कि आपके भाई और बहनों के सपोर्ट की वजह से आपको अचानक लाभ की जो संभावना है वो इस महीने बढ़ सकती है। तो ऐसा कोई भी कार्य करें जिसमें आपको अचानक लाभ की संभावना बनती है, वो आपको अपने भाई या बहन के हाथों से करवाना चाहिए। इससे जो लाभ की जो स्थिति है वो बनने की जो संभावना है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, बात करते हैं कि स्वास्थ्य की दृष्टि से यहाँ पर जो महीना है मार्च 2021 का, वो कन्या राशि के जातकों के लिए किस प्रकार बना हुआ है। जब कभी हम इस अध्ययन को करेंगे, इस एनालिसिस को करेंगे, तो आपकी कुंडली के हम लोग छठे भाव को देखेंगे। अब छठे भाव के स्वामी हैं आपके लिए शनिदेव। शनिदेव की तो अवस्था वैसे तो आपकी कुंडली में अच्छी बनी हुई है, परंतु यहाँ पर जो अन्य ग्रह विराजमान है आपके छठे भाव में, यानी कि सूर्य देवता, वो कहीं ना कहीं हड्डियों से संबंधित परेशानी आपको इस महीने दे सकते हैं। जलने की, यानी कि किसी गर्म वस्तु से संपर्क में आने की वजह से आपके शरीर पर जलने का दाग लगने की भी संभावना है वो इस समय पर सूर्य देवता की वजह से बढ़ रही है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज भी इस समय पर अपना विशेष तौर पर ख्याल रखें।
साथ ही साथ यहाँ पर बुध देवता भी जब 11 मार्च के पश्चात आकर निवास करने लग जाएंगे तो वो भी कहीं ना कहीं आपको बीमारियां ही देने की जो संभावना है उसको बढ़ा देंगे, क्योंकि बुध देवता इस प्रकार की परेशानियों को देते हैं। जब वो आपकी लगन या राशि के मालिक हों और छठे भाव में आकर विराजमान हो जाएं तो इस प्रकार की जो संभावना है वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं। गले से संबंधित भी कोई परेशानी आपको इस समय पर घेर सकती है, क्योंकि बुध देवता बोलने के, आवाज़ के भी स्वामी होते हैं। इस समय पर मौसम बदल रहा है। वैसे तो यहाँ पर इस साल अचानक से गर्मी जो है वो इस बार बहुत ज़्यादा बढ़ गई है फरवरी के महीने से ही। फिर भी आप एकदम से बदलते मौसम के चक्कर में ना आकर कहीं बीमार ना पड़ जाएं, ठंड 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 के चपेट में ना आ जाएं, यानी सर्दी गर्मी के चपेट में ना आ जाएं, इसका आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की आवश्यकता है। यहाँ पर भक्तगणों मेरा आपको एक और सुझाव होगा, क्योंकि बुध देवता आपके लिए कर्मों के स्वामी हैं, आपके लिए आपकी राशि के भी स्वामी हैं, तो मेरी आपको सजेशन जो है वो यही है कि आप अपने हाथ में एक मंत्र से प्राण प्रतिष्ठित पन्ने की अंगूठी भी हमेशा धारण करके रखें। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगी, आपको जीवन में हमेशा तरक्की दिलाने वाली होगी। विशेष तौर पर आपके वर्क प्लेस पर ये आपको सफलता हासिल करवाएगी, आपकी एक अलग पहचान बनाएगी। और जो लोग भी बिजनेस ओनर्स हैं, अपना व्यापार करते हैं, उनको भी इस अंगूठी को धारण करके अपने बिजनेस में अनेकों अनेक सफलता मिलेगी, अपने बिजनेस में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल होगी। इस सब के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा Shanidev dot U S slash राशि रतन। अगर आपका बजट नहीं है तो आप श, आ, जो नी, उसके नीचे वाला लिंक है Shanidev dot U S slash उपरतन, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इससे भी आप हमारे स्टोर पर आ जाएंगे और वहाँ पर जाकर आप इस मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित पन्ने की जो अंगूठी है बुध देवता के लिए हम लोग ये धारण करते हैं, उसको आप धारण करें। इससे हमेशा अपने जीवन में आपको सफलता हासिल होगी। ये अंगूठी दुनिया में आप कहीं भी हो, हम आपके घर तक इस अंगूठी को पहुंचाएंगे। तो इस अंगूठी को हासिल करने का ये बड़ा सरल सा तरीका है और मैं आशा करता हूं कि आप में से कई सारे भक्तगण इस अंगूठी को धारण करेंगे, हमारे आ, मन, आ, हमारे सिद्ध शनि मंदिर से इस अंगूठी को प्राप्त करके अपने हाथों में धारण करेंगे। मुझे विश्वास है कि इस अंगूठी को धारण करने से निश्चित तौर पे आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा।
चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, बात करते हैं कि जिन लोगों की शादी हो चुकी है उनका जो शादीशुदा जीवन है, अपने लाइफ पार्टनर के साथ जो रिलेशंस हैं वो मार्च 2021 में किस प्रकार रहने वाले हैं। साथ ही साथ यदि अभी आपकी शादी नहीं हुई है तो इस महीने आपकी शादी के कितने प्रबल चांसेस बन रहे हैं, या फिर अगर आप अभी प्रेमी प्रेमिका हैं, प्रेम प्रसंग में हैं, तो अपनी जो पार्टनर है, जो आपका रोमांटिक पार्टनर है, उसके साथ आपके रिलेशंस किस प्रकार बने हुए हैं मार्च 2021 में। जब कभी हम इस अध्ययन को करेंगे तो आपकी कुंडली के हम लोग सप्तम भाव का देखेंगे। अब सप्तम की जो स्वामी है वो तो बृहस्पति देवता हैं, जिनका जो दुष्प्रभाव है मैंने आपको पहले भी बताया इस महीने क्षीण होता जा रहा है। फिर भी दुष्प्रभाव तो कहीं ना कहीं है, परंतु ये जो दुष्प्रभाव है काफ़ी हद तक खत्म होगा 17 मार्च के पश्चात, जब शुक्र देवता यहाँ पर आ, आकर निवास करने लगेंगे और उच्च उच्च के स्वामी हो जाएंगे, यहाँ पर उच्च की अवस्था को हासिल कर लेंगे, जो कि दर्शा रहा है कि सीधे सीधे अपने जीवन साथी के साथ जो आपके संबंध हैं वो बहुत ज़्यादा बेहतर होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा मधुर संबंध होने वाले हैं। आप दोनों के बीच में जो प्यार है वो बढ़ जाएगा। इस समय पर साथ में आपको टाइम स्पेंड करने का काफ़ी मौका मिलेगा और आपके बीच में जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी इस समय पर बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, जो कि जीवन भर आपको साथ बांधे रखेगी। इस समय पर आप ऐसे मोमेंट्स क्रिएट करेंगे जो आपको हमेशा अपने जीवन में याद रहेंगे। तो इस समय पर अपने पार्टनर के साथ समय व्यतीत करने का आप प्रयास करें, यह आपके लिए बहुत ही शुभ सिद्ध होगा। और मैंने पहले भी आपको बताया कि कहीं ना कहीं आपका जो लाइफ पार्टनर है वो इस समय पर आपके बैंक बैलेंस को बढ़ाने वाले सिद्ध हो सकते हैं। उनका जो साथ है वो इस समय पर आपको बहुत ज़्यादा आपके लिए सपोर्टिव है। 17 मार्च के पश्चात आपके जो फ्रेंड्स हैं वो भी इस समय पर फ्रेंड सर्कल बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है। कोई एक अच्छा नया फ्रेंड भी आपके जीवन में आने की जो संभावना है वो मार्च 2021 में विशेष तौर पर 17 मार्च के पश्चात दिखाई दे रही है। साथ ही साथ जो लोग इस समय पर अपने लिए एक योग्य जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं उनको भी शुभ खबर प्राप्त हो सकती है और उनकी जो शादी है वो तय हो सकती है। फिर भी भक्तगणों, यदि आप में से कोई भी व्यक्ति चिंतित है कि उसकी जो शादी की उम्र है वो निकले जा रही है, बाल सफ़ेद हो रहे हैं, परंतु एक योग्य जीवन साथी की जो तलाश है उसमें अभी तक आपको सफलता हासिल नहीं हुई है, तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं। स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर एक बार हमसे संपर्क करके देखें। हमारे सिद्ध शनि मंदिर में जो हमारे Guru Rajneesh Rishi ji हैं, जिनको 30 वर्षों का ज्योतिष का अनुभव है, हमारी जो माँ गुरु माँ रुक्मणी जी हैं, जिनको 10 वर्षों से भी अधिक का ज्योतिष का अनुभव है, उनसे आप अपनी जन्म कुंडली का निरीक्षण कराएं, अध्ययन कराएं, एनालिसिस कराएं। निश्चित तौर पर उनके बताए सुझावों से, उनके बताए उपायों को अपने जीवन में अपनाने से आपके जो योग्य जीवन साथी की जो तलाश है बहुत जल्दी अपने इंतकाम तक पहुंच सकती है। आपकी जो तलाश है ये सफल हो सकती है और आपको भी शादी का लड्डू ग्रहण करने का अवसर प्राप्त हो सकता है। तो देर किस बात की भक्तगणों, स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर सीधे-सीधे आप संपर्क करें और गुरु माँ रुक्मणी जी, Guru Rajneesh Rishi ji से अपनी कुंडली के निरीक्षण कराने का अपॉइंटमेंट आप लें। अब यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि यदि आपके रोमांटिक पार्टनर्स हैं, आप प्रेम प्रसंग में हैं, तो उनके साथ जो रिलेशंस हैं वो आपके किस प्रकार रहने वाले हैं। अब अगर इन रिलेशंस की हम बात करें तो हम लोग आपके पंचम के स्वामी को देखेंगे और पंचम भाव का अध्ययन करेंगे। शुरुआत में तो पंचम भाव की अवस्था इतनी अच्छी नहीं है मार्च 2021 में, परंतु जैसे जैसे बुध का राशि परिवर्तन होगा और उसके पश्चात बृहस्पति का भी प्रभाव क्षीण होगा तो शनि का प्रभाव है वो इस समय पर बढ़ने लगेगा। और शनि का प्रभाव बढ़ते ही आपके और आपके रोमांटिक पार्टनर के, आपके प्रेमी या प्रेमिका के बीच में जो संबंध है वो बढ़ने लगेंगे, उनमें मजबूती आएगी, आपस में जो प्यार है, जो प्रीत है, जो प्रेम है वो बढ़ेगा। आपस में जो अंडरस्टैंडिंग और ट्रस्ट है उसमें भी इस समय पर बढ़ोतरी होगी। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, बात करते हैं कि जो लोग स्टूडेंट्स हैं, अभी पढ़ रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या अभी स्कूल्स में हैं, तो उनके लिए मार्च 2021 पढ़ाई की दृष्टि से किस प्रकार रहने वाला है। जब कभी इस अध्ययन को हम लोग करेंगे तो फिर से पंचम भाव को ही देखेंगे। पंचम के स्वामी की हमने आपको स्थिति भी बताई कि शनिदेव अपने ही घर में मजबूती से विराजमान है और बाकी ग्रहों का प्रभाव कम होने पर जब शनि का प्रभाव पड़ेगा तो निश्चित तौर पर स्टूडेंट्स का जो मन है वो मुझे दिखाई दे रहा है कि हो सकता है शुरुआत में महीने की ना लगे पढ़ाई में, परंतु धीरे-धीरे उनको भी समझ में आ रहा है कि पढ़ाई बहुत ज़्यादा आवश्यकता आवश्यक है और वो भी अपनी पढ़ाई को लेकर सीरियस होंगे, जिससे माता-पिता को भी उन पर गर्व करने का मौका हासिल होगा। इस समय पर जिनके भी रिजल्ट्स आ रहे हैं, विशेष तौर पर महीने के अंत की ओर, उनको शुभ सूचना प्राप्त हो सकती है, शुभ खबर प्राप्त हो सकती है। परंतु एक बात का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आपको इस खुशी को सेलिब्रेट नहीं करना है। अगर आप इस खुशी को सेलिब्रेट करेंगे तो आपको नज़र लगने की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा सतर्क रहें और खुशी को किसी भी प्रकार से आप इस समय पर सेलिब्रेट करने से परहेज करें, यही आपके लिए बेहतर होगा।
चलिए भक्तगणों, हमने आपकी कुंडली के हर जो प्रमुख क्षेत्र हैं उसकी चर्चा कर ली है, तो अंत में चर्चा भी कर लेते हैं उस उपाय की जिससे आप अपने लिए मार्च 2021 को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, और ज़्यादा सुखी बना सकते हैं, और ज़्यादा अपने कार्यों में, अपने कामों में आपको सफलता हासिल होगी। तो बड़ा सरल सा उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ और ये उपाय आपके लिए शुक्र देवता से संबंधित है। क्यों शुक्र देवता से वो संबंधित है? क्योंकि शुक्र देवता आपके लिए भाग्य के स्वामी हैं, भाग्येश हैं और इस महीने उनकी उच्च की अवस्था आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी सिद्ध होने वाली है। उसी प्रभाव को बढ़ाने के लिए मैं आपको शुक्र देवता का उपाय बताने जा रहा हूँ। तो भक्तगणों, बड़ा सरल सा उपाय है, आप अपने नहाने के पानी में रोज सुबह आधी चम्मच दही मिलाकर स्नान करना प्रारंभ कर दें। इससे निश्चित तौर पर शुक्र देवता आपसे प्रसन्न होंगे। दही कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है शुक्र देवता को, और नहाने के पानी में मिलाकर जब आप उससे स्नान करेंगे, आधा ही चम्मच मिलाना है, उससे ज़्यादा मिलाने की आपको आवश्यकता नहीं है। बस आधा चम्मच आप दही मिलाएं और रोज़ स्नान करें तो इससे निश्चित तौर पर शुक्र देवता की जो कृपा है वो आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। अपने जीवन में आपको उनके प्रभाव से, उनके आशीर्वाद से आप हमेशा सौभाग्यशाली रहेंगे और अपने जीवन में प्रगति करते रहेंगे। तो ये बड़ा सरल सा उपाय जो आप में से हर कोई व्यक्ति बड़े आसानी से अपना सकता है। चलिए भक्तगणों, आज की चर्चा को हम यहीं पर विराम देने जा रहे हैं। आशा करता हूँ आपको हमारा ये जो राशिफल का प्रोग्राम है ये पसंद आया होगा। हमें कमेंट्स के माध्यम से बताएं कि आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, नातेदारों, परिवार के सदस्यों, मित्रों सभी के साथ आप इस वीडियो को शेयर करें और हिंदू सनातन धर्म की जो अच्छी बातें हैं उनको अपने मित्रों, दोस्तों सब तक, सगे संबंधियों तक पहुंचाने की, पहुंचाने में हमारी सहायता करें। इसी मंगल कामना के साथ कि आपके और आपके परिवार के लिए महीना अत्यंत लाभकारी, शुभदायी सिद्ध हो। मैं आप सभी से आज के लिए विदा लेता हूँ। अब मुलाकात होगी अगले महीने। तब तक के लिए जय शनिदेव।